नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है तीस सात दो हज़ार तेईस के डेट में। आप यहाँ पर तिथि भी देख सकते हैं और ये नोटिफिकेशन जारी किया गया रेलवे की तरफ से। रेलवे रिक्रूटमेंट सेल का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और ये नोटिफिकेशन में किन छात्रों के लिए भर्ती निकल के आ रही है और ये जो फॉर्म है कब तक भरा जाएगा, इसकी पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो वैकेंसी निकल के आ रही है एएलपी अर्थात असिस्टेंट लोको पायलट, टेक्नीशियन और जूनियर इंजीनियरिंग और गार्ड ट्रेन मैनेजर के पोस्ट पर भर्ती निकल के आ रही है, जिसमें ITI और डिग्री डिप्लोमा के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए नोटिफिकेशन को आपको यहाँ पर दिखा कर देते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी। तो सबसे पहले आप यहाँ पर डेट इसका देख लीजिए, कब से कब तक यह फॉर्म भरा जाएगा। तो ये जो फॉर्म है आप यहाँ पर पढ़िए, जो कि यहाँ पर डेट जो पब्लिकेशन किया गया है और ये जो फॉर्म है आपका भरना स्टार्ट हुआ है वो तीस सात दो हज़ार तेईस से, और फॉर्म भरने की जो क्लोजिंग डेट रखी गई है वो तीस आठ दो हज़ार तेईस, मतलब कि तीस अगस्त दो हज़ार तेईस तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद आप नीचे आ जाइए तो यहाँ पर आपको पोस्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि असिस्टेंट लोको पायलट का है। दूसरे नंबर पे टेक्नीशियन, इसमें इलेक्ट्रिकल पावर का इसमें आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है। और तीसरे नंबर पे टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल ट्रेन का लाइटिंग के अंतर्गत, और फोर नंबर पे टेक्नीशियन थर्ड, जिसमें आपको रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग देखने को मिल जाती है। इसमें साथियों टोटल यदि पोस्ट की बात करें तो इसमें अलग-अलग पोस्टों पर अलग-अलग सीट आपको खाली देखने को मिल जाती है। यहाँ पर देखिए असिस्टेंट लोको पायलट में आप देखेंगे तो 200 आपको 34 सीट टोटल आपको देखने को मिल जाती है। और टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल पावर में आप देखेंगे तो 21 सीट खाली है। और टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल ट्रेन लाइटिंग में आप देखेंगे तो 19 सीट खाली है। और यहाँ पर 4 नंबर पे टेक्नीशियन, इसमें आपको रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग में 12 सीट खाली देखने को मिल जाती है। तो आप किस पर फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, आप अपने क्वालिफिकेशन अनुसार इसमें देख सकते हैं। यहाँ पर और भी बहुत सारे पोस्ट है, जिसमें आपको यहाँ पर टेक्नीशियन, टेक्नीशियन के अंतर्गत इसमें आपको ITI छात्रों के लिए वेल्डर है, ट्रैक मैकेनिक है और भी बहुत सारे ट्रेड है, कारपेंटर है, मेसन है और यहाँ पर ब्रिज भी देखने को मिल जाता है। तो ITI के छात्रों के लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सीट खाली है और ये एक सरकारी नौकरी के तौर पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें आप किसी भी राज्य के रहने वाले हैं, यदि आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। सबसे जो मुख्य यहाँ पर आपको पोस्ट देखने को मिल जाते हैं, जो कि ग्रुप सी के अंतर्गत इन्होंने जारी कर रखा है। इसमें आपको गार्ड के अंतर्गत और ट्रेन मैनेजर का पोस्ट है, जिसमें टोटल आपको जो यहाँ पर सीट देखने को मिल जाती है 27 सीट खाली देखने को मिल जाती है। इस पे आप अप्लाई कर पाएंगे। तो इसमें जो अप्लाई कर पाएंगे यहाँ पर डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर पाएंगे।
ITI छात्रों के लिए अलग सीट दिखाई गई है। नीचे आप आइए साथियों स्क्रॉल करते हुए तो कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट आपको जानकारी देखने को मिल जाती है, जैसे कि एग्जाम के बारे में। तो इसमें जो है आपका एग्जाम कराया जाएगा, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर साथियों जो आपका एग्जाम कराया जाएगा वो सीबीटी एग्जाम कराया जाएगा, इसको आप ध्यान रखिएगा। नीचे आप आइए साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर एज के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है कि इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपकी उम्र क्या होनी चाहिए। तो एज लिमिट में आप देखेंगे तो 18 से 42 वर्ष यहाँ पर जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 45 है और जो कैंडिडेट एससी के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर 47 देखने को मिल जाता है। और जो उम्र आपका काउंट किया जाएगा वो एक एक दो हज़ार चौबीस से आपका उम्र काउंट किया जाएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो एज के बारे में यहाँ पर इन्होंने कुछ अदर भी जानकारी दे रखी है, जो कि यहाँ पर आप एक एक दो हज़ार छः से आपका जो है यहाँ पर मिलाया जाएगा। आपकी जो जन्मतिथि है इतने के ए बीच होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दे रखी है। वैसे मैं आपको बता दूं इसमें जो अप्लाई कर पाएंगे जिनके पास क्वालिफिकेशन है ITI का, ध्यान रखिएगा। और जो छात्र यहाँ पर डिप्लोमा कंप्लीट कर चुके हैं, देखिए इसमें असिस्टेंट लोको पायलट का जो यहाँ पर पद है उस पर जो अप्लाई कर पाएंगे इसमें ITI के छात्र अप्लाई कर पाएंगे, दसवीं प्लस ITI. और कुछ पोस्ट इसमें आपको डिप्लोमा की भी देखने को मिल जाते हैं। और इसमें दूसरा जो पोस्ट है टेक्नीशियन का, जिसमें दसवीं पास और ITI दोनों लोग अप्लाई कर पाएंगे। और इसके बाद अगला पोस्ट है जूनियर इंजीनियरिंग का, जिसमें साथियों जेई के अंतर्गत आपका पोस्ट है, तो इसमें डिप्लोमा इंजीनियरिंग वाले अप्लाई करेंगे। और गार्ड और ट्रेन मैनेजर का जो पोस्ट है उस पर यहाँ पर जो इनके पास ग्रेजुएशन का क्वालिफिकेशन है वो लोग फॉर्म को अप्लाई करेंगे, तो इसको ध्यान रखिएगा। पोस्ट के अनुसार यहाँ पर आपको फॉर्म को अप्लाई करना, ऐसा नहीं कि आप किसी पर अप्लाई कर पाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए इसमें जो आपका रखा गया इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग एंड कॉम्बिनेशन आपको जो देखने को मिल जाता है, यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन ट्रेड देखिए, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, वायरमैन है, वे इसके बाद यहाँ पर वेंडर देखने को मिल जाता है, refrigeration and air conditioning mechanic देखने को मिल जाता है। तो ये जो आपका पोस्ट है साथियों इसमें ITI वाले अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पर दूसरे नंबर पे जो देखने को मिल जाता है इसमें भी ITI वाले हैं। और तीसरे नंबर पे जो पोस्ट है इसमें भी ITI वाले, क्योंकि ITI छात्रों का यहाँ पर ट्रेड आपको देखने को मिल जाता है। फिटर ट्रेड है, मैकेनिक है, मोटर व्हीकल है, ट्रेन मैकेनिक है, मैकेनिक डीजल है, टर्नर है, मशीनिस्ट है, रिफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग है, मैकेनिक है, हीट इंजन और यहाँ पर और भी आपको देखने को मिल जाते हैं ट्रेड। तो इसमें वही छात्र अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर जो दसवीं पास है उनके लिए कुछ यहाँ पर सीटें देखने को मिल जाती है, जिसमें अप्लाई कर पाएंगे तो टेक्नीशियन के अंतर्गत कुछ पोस्ट है जिसमें ITI और दसवीं पास वाले दोनों लोग अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे साथियों तो इसमें कितना क्वेश्चन दिया जाएगा इसके बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है। तो आपका 150 क्वेश्चन आएगा और इसमें 120 नंबर का आपको।
सॉरी 120 आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है मिनट, 120 मिनट आपको समय दिया जाएगा। तो कुछ इस तरह आपका जो होने वाला है इसमें सिलेक्शन होने वाला है। और यदि बात करें कि सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आएंगे तो आप यहाँ पर देखिए जनरल अवेयरनेस से आपका 15 रहेगा, फिजिक्स केमिस्ट्री से 15 रहेगा, कुछ यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 10 क्वेश्चन आएंगे। और यहाँ पर बेसिक आपका जो रहेगा साथियों वो आपका यहाँ पर 10 क्वेश्चन आएगा। कुछ यहाँ पर टेक्निकल क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि 100 टेक्निकल क्वेश्चन है और टोटल आपका 50 क्वेश्चन आएगा। 120 मिनट इसमें आपको समय दिया गया है। तो अप्लाई करने वाले छात्र इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी आपको अदर कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। और ये साथियों आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से क्लिक करके आप सीधे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे और वहां से आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो अप्लाई करने का जो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है link W W W R R C M S dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। कोई भी नया अपडेट आता है इसमें या कोई भी बदलाव आता है तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट के माध्यम से जानकारी मिल पाएगा। तो वेबसाइट आप यहाँ पर देख लीजिएगा। वैसे मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, जहां से आप डायरेक्ट इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा पाएंगे। और यहाँ पर आपको देखने को भी मिल जाता है how to apply, जिसका पूरा प्रोसेस इन्होंने स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर क्रम वाइज बता रखा है। तो इसको भी पढ़कर आप चाहें तो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा, कैपिटल स्मॉल का ध्यान रखिएगा। फॉर्म भरने वाले इस बात को ध्यान रखिएगा कि यदि आप फॉर्म को भर लें तो एक सीक्वेंस में आप भरिएगा, कैपिटल स्मॉल का ध्यान में रखते हुए आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। और कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। और इसका नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम में आपको इसका नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगा।